नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, एग्जाम्स की डेट आ चुकी है, कई एग्जाम के एडमिट कार्ड आपके पास आ भी गए होंगे। हर एग्जाम में साइंस के क्वेश्चंस मैंडेटरी होते हैं, पूछे जाते हैं। इस वीडियो में मैं आपके लिए मास्टर वीडियो लेकर आया हूँ साइंस के उन क्वेश्चंस का जो रिपीट पर हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। 40 क्वेश्चन का ये वीडियो आप सभी एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए सॉल्व करके अपनी साइंस की तैयारी को जज कर सकते हैं। वीडियो में सिलेक्टेड क्वेश्चन है, लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न पर पूछे जाने वाले प्रश्न हैं, तो अंत तक देखिए और चेक करिए कि आपकी साइंस में स्थिति क्या है। इस वीडियो को पूरी शिद्दत से सॉल्व करिएगा, या तो आर या तो पार। इस मोटिव के साथ में अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करिएगा। ऑल एग्जाम स्पेशल वीडियो है, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर वन आपसे पूछा गया है, ऐतिहासिक लेखों का संरक्षण विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत करते हैं? ऐतिहासिक लेखों का संरक्षण विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत करते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऐतिहासिक लेखों का संरक्षण विज्ञान की शाखा म्यूजियोलॉजी के अंतर्गत करते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। म्यूजियोलॉजी विज्ञान की वह शाखा है जिसमें ऐतिहासिक लेखों का संरक्षण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, सिनेमा का आविष्कार किसने किया था? सिनेमा का आविष्कार किसने किया था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो चलिए देखते हैं, यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। तो सिनेमा के आविष्कारक निकोलस और जीन लूमिये हैं। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। निकोलस और जीन लूमिये सिनेमा के आविष्कारक के रूप में जाने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, सूर्य की फोटोग्राफी के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? सूर्य की फोटोग्राफी के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा सूर्य की फोटोग्राफी के लिए स्पेक्ट्रोहीलियोग्राफ का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, विलुप्त सूक्ष्म जीवों का अध्ययन किसमें किया जाता है? जीव विज्ञान की या विज्ञान की वह कौन सी शाखा है जिसमें विलुप्त सूक्ष्म जीवों का अध्ययन करते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। पुरा वनस्पति विज्ञान जीव विज्ञान की विज्ञान की वह शाखा है जिसमें विलुप्त सूक्ष्म जीवों का अध्ययन करते हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पुरा वनस्पति विज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, पर्वतों का अध्ययन किस शाखा के अंतर्गत करते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? पर्वतों का अध्ययन किस शाखा के अंतर्गत करते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑरोलॉजी के अंतर्गत पर्वतों का अध्ययन किया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑरोलॉजी, ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, यूडियोमीटर किसका मापन करता है? यूडियोमीटर किसका मापन करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा यूडियोमीटर से गैस का आयतन मापा जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। गैस का आयतन इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, थॉमस अल्वा एडिसन किस देश के वैज्ञानिक थे? राइट आंसर क्या हो जाएगा? थॉमस अल्वा एडिसन किस देश के वैज्ञानिक थे? तो राइट आंसर हो जाएगा थॉमस अल्वा एडिसन, जिन्होंने बल्ब का आविष्कार किया था, ये थे अमेरिका के वैज्ञानिक। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। थॉमस अल्वा एडिसन अमेरिका के वैज्ञानिक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न, बेंजीन की खोज किसने की थी? राइट आंसर क्या हो जाएगा? बेंजीन की खोज किसने की थी? तो सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए माइकल फैराडे ने बेंजीन की खोज की थी। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, कृषि शास्त्र में किसको उन्नत किया जाता है? कृषि शास्त्र में किसको उन्नत किया जाता है, किसको पैदावार बढ़ाने के लिए ज्यादा से ज्यादा प्रमोट किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा जिन पौधों से फसलों की पैदावार बढ़ती है। ऑप्शन नंबर बी, फसल वाले पौधों को उन्नत किया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा। जैसे एक चावल है, उस एक चावल से ज्यादा से ज्यादा अच्छी क्वालिटी के कितने चावल निकल सकते हैं, इसको बोलते हैं उन्नत करना। तो फसल वाले पौधों को उन्नत करना कृषि शास्त्र में सिखाया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, उत्तम कोलेस्ट्रॉल किसे माना जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तम कोलेस्ट्रॉल किसे माना जाता है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा उत्तम कोलेस्ट्रॉल जो है राइट आंसर हो जाएगा एचडीएल को मानते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। एचडीएल इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। उत्तम कोलेस्ट्रॉल जो है एचडीएल को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, सोडियम पंप का काम क्या होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? सोडियम पंप का क्या काम होता है? यहां पर सही उत्तर क्या है? तो सोडियम पंप जो है तंत्रिका आवेग में प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। सोडियम पंप जो है तंत्रिका आवेग को बढ़ाने के लिए प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, सबसे बड़ा एक कोशीय जीव कौन सा है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? सबसे बड़ा एक कोशीय जीव कौन सा है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा सबसे बड़ा एक कोशीय जीव ऑप्शन नंबर डी अमीबा इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, एनरिको फर्मी ने किसकी खोज की थी? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए? एनरिको फर्मी ने किसकी खोज की थी? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, परमाणु रिएक्टर की खोज की थी एनरिको फर्मी ने। अगला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर, रंध्र मुख द्वार किस पर आधारित रहते हैं? रंध्र मुख द्वार किसके ऊपर आधारित रहते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा रंध्र मुख, जिन्हें द्वार भी कहा जाता है, ये अंतः परासरण में आधारित रहते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा अंतः परासरण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन है, डंबलाकार द्वार कोशिकाएं किसमें होती हैं? डंबलाकार द्वार कोशिकाएं किसमें होती हैं? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गेहूं में डंबलाकार द्वार कोशिकाएं होती हैं। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वृक्क के आकार की द्वार कोशिकाएं किसमें होती हैं? वृक्क के किडनी के आकार की द्वार कोशिकाएं किसमें होती हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा द्विबीजीय पादपों में वृक्क के आकार की द्वार कोशिकाएं होती हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द्विबीजीय पादपों में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है।
ऊतक जनक, ऊतक जन जिसके बाह्य त्वचा बनती है वह क्या है? ऊतक जन जिससे बाह्य त्वचा बनती है उसे क्या कहते हैं? तो ऊतक जन जिससे बाह्य त्वचा बनती है उसे त्वचा जन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, कोशिका का आयतन कब बढ़ जाता है? कोशिका का आयतन कब बढ़ जाता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, समपरासरण दाबी घोल में रखे जाने पर कोशिका का आयतन बढ़ जाता है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। अंतःशोषण की प्रक्रिया में क्या निहित होता है? क्या उत्तर हो जाएगा? अंतःशोषण की प्रक्रिया में क्या निहित होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा अवशोषण अंतःशोषण की प्रक्रिया में निहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। वॉइस मेल का आविष्कार किसने किया था? वॉइस मेल का आविष्कार किसने किया था? राइट आंसर हो जाएगा तो वॉइस मेल का आविष्कार गॉर्डन मैथ्यूज ने किया था। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, गॉर्डन मैथ्यूज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न, कोशिका किसके कारण स्फीत बड़ी हो जाती है? कोशिका किसके कारण स्फीत हो जाती है? तो राइट आंसर हो जाएगा अंतःपरासरण के कारण कोशिका जो है स्फीत हो जाती है, बड़ी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। सेल्यूलोसी भित्ति किसके शैलों में पाई जाती है? सेलुलोजी भित्ति जो है, सेलुलोज की भित्ति जो है किसके सेलों में, कोशिकाओं में पाई जाती है? तो राइट आंसर हो जाएगा ये पाई जाती है पौधों की कोशिकाओं में, पौधों की सेलों में सेलुलोज भित्ति। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेलुलोज किसका मुख्य घटक है? क्या उत्तर हो जाएगा? सेलुलोज किसका मुख्य घटक है? तो राइट आंसर हो जाएगा कोशिका भित्ति का मुख्य घटक है सेलुलोज। इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, यूकैरियोटिक सेल में प्लाज्मा झिल्ली किसकी बनी होती है? यूकैरियोटिक सेल में प्लाज्मा झिल्ली किसकी बनी होती है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा फास्फोलिपिड की बनी होती है। यूकैरियोटिक सेल में प्लाज्मा झिल्ली फास्फोलिपिड की बनी होती है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, टॉक्सिकोलॉजी में किसका अध्ययन करते हैं? क्या उत्तर हो जाएगा? टॉक्सिकोलॉजी में किसका अध्ययन करते हैं? तो टॉक्सिकोलॉजी में विषों का अध्ययन करते हैं, विष का अध्ययन करते हैं, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। डीएनए का सबसे पहला पात्र विश्लेषण किसने किया था? डीएनए का सबसे पहला पात्र विश्लेषण किसने किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा option number A, Arthur Kornberg ने डीएनए का सबसे पहला पात्र विश्लेषण किया था। राइट आंसर हो जाएगा आर्थर कॉर्नबर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न, सूत्रकणिका जिसे माइटोकॉन्ड्रिया भी कहते हैं किसका केंद्र होती है? सूत्रकणिका माइटोकॉन्ड्रिया किसका केंद्र होती है? तो राइट आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया जो है कोशिकीय श्वसन का केंद्र होता है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है।
सेलुलर फोन का पिता किसे कहा जाता है? सेलुलर फोन के आविष्कारक के नाम से कौन जाने जाते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा मार्टिन कूपर सेलुलर फोन के आविष्कारक, सेलुलर फोन के पिता कहे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न, जल रोधक रेनकोट का आविष्कार किसने किया? जल को रोकने वाले रेनकोट का आविष्कार किसने किया? तो चार्ल्स मैकिंटॉश ने। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, जल रोधक रेनकोट का आविष्कार किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, दूर से चमकते पिंड का तापमान किस यंत्र से निर्धारित करते हैं? दूर से चमकते पिंड का तापमान किस यंत्र से निर्धारित करते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा पायरोमीटर। इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दूर से चमकते पिंड का तापमान पायरोमीटर से निर्धारित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, बैक्टीरिया का शुद्ध कल्चर सर्वप्रथम किसने किया था? बैक्टीरिया का शुद्ध कल्चर सर्वप्रथम किसने किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा रॉबर्ट कोच ने बैक्टीरिया का शुद्ध कल्चर सबसे पहले किया था, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। विटामिन डी की कमी से कौन सी बीमारी होती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? विटामिन डी की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो बच्चों में होती है रिकेट्स और बड़ों में होती है ऑस्टियोमलेशिया या ऑस्टियोपोरोसिस। ये विटामिन डी की कमी से होने वाली बीमारी है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से कौन सा रोग होता है? क्या उत्तर हो जाएगा? विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से कौन सा रोग होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अरक्तता, जिसे एनीमिया कहा जाता है, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, हमिंग बर्ड, गुंजन पक्षी जिसे बोलते हैं, इसकी लंबाई कितनी होती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? हमिंग बर्ड की लंबाई कितनी होती है? तो ऑप्शन नंबर पाँच से छह सेंटीमीटर हमिंग बर्ड की लंबाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, विटामिन की खोज किसने की थी और कब की थी? विटामिन की खोज किसने की थी और कब की थी? तो राइट आंसर हो जाएगा फंक ने की थी 1911 में विटामिन की खोज। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। वनस्पति जलवायु का सही सूचक है, यह कथन किसका, किससे संबंधित है? वनस्पतियां जो हैं जलवायु के बारे में सूचना प्रदान कर सकती हैं। वनस्पति जलवायु का सही सूचक है, यह कथन किससे संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जलवायु वर्गीकरण से संबंधित है। वनस्पति जलवायु का सही सूचक है, यह कथन जलवायु वर्गीकरण से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन है, कितने दिन में टिटनेस हो जाता है? अगर आपको जंग लगे लोहे या टिटनेस के कारक के कारण टिटनेस अगर होता है तो कितने दिन में टिटनेस हो जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो टिटनेस जो है तीन दिनों से एक सप्ताह के भीतर हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। कांसा किन धातुओं का मिश्रण है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? Right answer for this question, कांसा किस धातु का मिश्रण है? सही उत्तर हो जाएगा तो कांसा जो है कॉपर और जिंक का, कॉपर और टिन का, माफ करिएगा, कॉपर और टिन का मिश्रण है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। कांसा जो है कॉपर और टिन का मिश्रण है, जिसमें कॉपर अठासी प्रतिशत और टिन जो है बारह प्रतिशत मिलती हुई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अमलगम किसकी मिश्र धातु है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। अमलगम किसकी मिश्र धातु है? Right answer for this question क्या हो जाएगा? तो अमलगम जो है पारे के साथ में जो भी रिएक्शन होता है वो अमलगम बनाती है, मरकरी की मिश्र धातु होती है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, मियादी बुखार में शरीर का कौन सा रोग, कौन सा अंग रोग से प्रभावित होता है? मियादी बुखार में शरीर का कौन सा अंग रोग से प्रभावित होता है? तो मियादी बुखार में शरीर की आंतें जो हैं यह प्रभावित होती हैं। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यह आपका सरप्राइज क्वेश्चन है। सोनार अधिकांशतः किसके द्वारा प्रयोग में लाया जाता है? सोनार का फुल फॉर्म क्या होता है? यह आपको हमें कमेंट बॉक्स में शेयर करना है। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए, ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, जिससे आपको हमारे चैनल के सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिले। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना, ऑल वाला नोटिफिकेशन क्लिक कर देना, आप हमारे चैनल से जुड़ जाओगे, हमारे वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। साइंस में अगर अच्छे नंबर चाहिए तो ऑल Exam Guide Guru को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। दोस्तों, अपने दोस्तों को ये वीडियो शेयर करना, लाइक करना और कमेंट करके अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो ज़रूर पूछ लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।